नमस्कार, मैं वैशाली, मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है हरे मटर के हरे कबाब। देखते हैं इसमें लगने वाली सामग्री। एक बड़ा कटोरी हमने हरे मटर लिए हुए हैं और हरे मूंग लिए हुए हैं, साबुत मूंग है ये। इसे तीन से चार घंटे हमने भिगो दिया है और साफ़ करके ले लिया है इसे। और काफ़ी सारा हम इसमें धनिया डालेंगे। छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया हमने, एक बड़ा बाउल हमने हरा धनिया ले लिया है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और तलने के लिए ऑयल है। और इसमें हम बेसन यूज़ करेंगे एक छोटा कटोरी, किसा हुआ अदरक है, एक से डेढ़ इंच का टुकड़ा हमने कद्दूकस कर लिया है। जीरा डालेंगे इसमें, सौंफ डालेंगे एक छोटा कटोरी, लाल मिर्च पाउडर लिया हुआ है, हींग ली हुई है, हल्दी पाउडर है और एक से दो हरी मिर्च छोटे टुकड़ों में काट लिए। शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम मटर को ग्राइंड करेंगे। मिक्सर जार में डाल देते हैं इसे। एकदम महीन पेस्ट नहीं बनाएँगे, हल्का सा दरदरा सा पीसेंगे थोड़ा सा। देखिए हमने इसे दरदरा सा पीस लिया है। इस तरह से हमने पीस लिया इसे और पीसते समय हमने इसमें पानी नहीं डाला है। अब हम इसे निकाल लेते हैं बाउल में। इसी तरह हम मूंग को भी पीस लेंगे। अब हम भिगोए हुए साबुत मूंग को भी पीस लेंगे। इसमें भी हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे। मूंग को भी हमने दरदरा सा पीस लिया है। इसको भी पीसते समय हमने पानी का यूज़ नहीं किया है। ये देखिए इस तरह से गाढ़ा पेस्ट हो गया है। इसको भी हम बाउल में निकाल देते हैं। मटर और मूंग का पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसमें मसाले मिलाएँगे। एक से दो चम्मच जीरा लिया, वो डाल देते हैं। सौंफ ली हुई है एक से दो छोटा। अब हम इसमें अदरक डाल देते हैं। एक से दो हरी मिर्च काटी थी, वो डाल देते हैं। हल्दी पाउडर डाल देते हैं।
हींग लिया एक छोटा चम्मच, वो डाल देते हैं। लाल मिर्च डाल देंगे हम स्वाद अनुसार। इसमें हमने हरी मिर्च भी यूज़ किए तो आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं इसमें। अब हमने एक छोटा कटोरी हमने बेसन लिया हुआ है। बेसन हम इसमें यूज़ कर रहे हैं बाइंडिंग के लिए। बेसन डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए, मिश्रण बहुत ही अच्छा बन गया है हमारे हरे मटर के कबाब का। बहुत ही अच्छी बाइंडिंग हुई है उसमें बेसन की। अब हम कढ़ाई हमने रख दी है गैस पे, इसमें ऑयल डाल देते हैं। ऑयल गर्म होता है तब तक के हम कबाब तैयार करते हैं। हम हरे मटर के कबाब तैयार कर लेते हैं। आप अपने पसंद के अनुसार छोटे बड़े साइज़ ले सकते हैं इसका कबाब के। पहले तीन से चार बना के रख देते हैं, फिर तलेंगे हम इसे। बेसन डालने से इसकी बाइंडिंग बहुत ही अच्छी हो रही है। देखिए, हरे मटर के हरे कबाब हमने ये बना लिए है और ऑयल भी गर्म हो चुका है। अब हम इसे तलते हैं। तलते समय जब हम डालेंगे तो ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए और उसके बाद थोड़ा हम गैस कम कर देंगे ताकि अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए हमारे कबाब। अब हम इसे गैस थोड़ा सा कम कर देते हैं।
और उसको कम आंच पे थोड़ा सेकेंगे ताकि अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए हमारे कबाब। देखिए कबाब हमारे बहुत ही अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। हमने इसमें बाइंडिंग के लिए बेसन यूज़ किया था, उसके कारण कबाब ना टूटे भी नहीं ऑयल में डालने से। ये देखिए बहुत ही अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। कम आंच पे ही अंदर तक फ्राई हो जाएंगे। इसी तरह हम इनको तल लेंगे। देखिए हरे मटर के हरे कबाब बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। थोड़ी देर हम इसे इसी छन्नी पर रखेंगे ताकि इसका ऑयल नीचे निकल जाए। बहुत ही अच्छे से फ्राई हुए। इसी तरह हम दूसरे भी कबाब फ्राई कर लेते हैं। हरे मटर के हरे कबाब तैयार है खाने के लिए, जिसे आप हरे धनिया की चटनी या मिंट चटनी सॉस के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ब्रेकफास्ट के लिए और शाम की चाय के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो आप भी हरे मटर लाइए और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।